सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि चेन ने जुआनु से शादी करने से मना कर दिया था जिस्सें काफी उदासों गई थी और चेन को बाई बोल कर चली गई थी चेन भी डेंस सीटी से चला गया था वो एलडस सुफू के साथ हेंग्यू सेक्ट जा रहा थे उन्होंने गलती से चेन पर अटेक कर दिया ये सुनकर एडस सुफू ने उन दोनों को वहां से बेज दिया था चेन को ड्रेगन सोल होस्ट सेलेक्शन के बारे में कुछ नहीं बता था एडस सुफू ने उसे बताया था कि तिरी सेट के एंसेस्टर दाओ जुआ ने एक डिमन ड्रेगन को मार कर अपने तीन स्टुडेंट के साथ उसकी बोडी को सिल कर दिया था उन तीन स्टुडेंट ने ड्रेगन के बोडी पार्ट की मदर से तिरी सेट को बनाया था जिसमें हेंग्यू सेक्ट कि यून सेक्ट और जेंग्यांग सेक्ट थे ड्रेगन सोल कि एंग्यूस सेक्टे और किंग्यूस सेक्टे के ड्रेगंस मेरी तरह नहीं है वह इंसानों को अपने कंट्रोल में करके उन से बुरे काम करवाते हैं उसके बाद ड्रेगंस लोस्ट सिलेक्शन शुरूओ गया था सारे इस्टुडेंट सोल ड्रेगन मॉन्यूमेंट में अपनी स्पीचल एनर्जी ट्रांसर कर रहे थे पर किसी को भी 20% से जादा नहीं मिल रहे थे चेन ने भी ड्रेगन सोल मॉन्यूमेंट में अपनी एनर्जी ट्रांसर की थी जिसकी वाजे से वो dragon soul के में पहुंच गया था और वहाँ dragon ने उससे डेंट कर दिया था लेकिन chain ने उसे बुरी तरह घाल कर दिया था जिसकी वाजे से chains dragon soul के से बाहरा गया था फिर अब हम chain को देखते हैं वो dragon soul monument में spiritual energy transfer करता है जिससे मोन्यूमेंट पर और आगलो करने लगता है कुछ वक्त बाद मोन्यूमेंट के अंदर से एनर्जी बाहर आती है और चेन के ड्रेगन सौल उस्ट बनने के 30% चांस दे यह देखकर सब चौक जाते हैं एक स्टूडेंट के था कि मुझे विशाष नहीं हो रहा कि चेन को 30% मिले हैं मुझे लगता है कि अब चेन ही ड्रेगन सौल का गोश्ट बनेगा दूसरा स्टूडेंट के तुम सही के रहे हो हैंग यू सेट के सारे इस्टोंग स्टूडेंट ने ड्रेगन सौल नहीं मिले हैं इसका मदलब अब चेन ही ड्रेगन सौल उस्ट बनेगा चेन जुआन के पास आता है और कहता है कि मैंने सोचा था कि मुझे ज्यादा परसेंटेज मिलेंगे और मैं ज्यादा वक्त तक जिन्दा रहूंगा मगर मुझे सिफ 30% मिले हैं जुआन चेन को एक मौन्यूमेंट में स्विचल एनर्जी ट्रांसर करता है और उसे 20% मिलते हैं इसी तरह दूसरे स्टूडेंट भी आकर ड्रेगन सौल मौन्यूमेंट में स्विचल एनर्जी ट्रांसर करते हैं लेकिन किसी भी स्टूडेंट को 20% से ज्यादा नहीं मिलता यह देखकर मास्ट सोल मोनुमेंट में स्विचल एनर्जी ट्रांसर कर लेते हैं तो माश्टर यांग ड्रेगन सोल होश्ट सेलेक्शन को खत्म कर देते हैं वो के दें कि सारे स्टुडेंट्स ने ड्रेगन सोल मोनुमेंट में स्विचल एनर्जी ट्रांसर कर ली है पर किसी को भी चेन से जहाँ परसेंट नहीं मिले है इसलिए चेन डेगन सोल का होश्ट बनेगा ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं लेकिन अचानक क्यों जोर जोर से हिलने लगती है जिसे सब घवरा जाते हैं उन्हें समझ नहीं आता कि सब वो क्या रहा है तब ही इन जी क भी समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है जिससे वो भी काफी घवरा जाता है ये सब देखकर किंग जी को कुछ वक्त पहले की बात याद आती है जिसमें चेन उससे डीमन हाट देकर कहता है कि तुम एंग्यू सेट के किसी ऐसे स्टूडेंट को डूंडो जो आंक से नफरत करता है और वो इस्टूडेंट टॉंग जुआन के ग्रूप में आना चाहता हो जैसे ही तुमें वो इस्टूडेंट मिल जाए तुम डीमन हाट को बहां निकाल देना वो अपने आप उस्टूडेंट की बोडी में चला जाएगा मैं चाहता हो कि एंग्यू स कि याद करके किंग जी सोचता है कि मुझे लग रहा था कि मैंने गलत स्टूडेंट को डीमन आट दे दिया है लेकिन मैंने इसे डीमन हाट दे कर कोई गलती नहीं की है हेंग्यू सेट की ड्रेगन सॉल एक इविल है और इंजीं के पास भी डीमन आट है जिस वज़े से ड् परवाद कर देगा ये सब देखकर मास्टर यांग भी हेरान हो जाते हैं वो कहते हैं कि मुझे बरोसा नहीं हो रहा कि ड्रेगन सौल खुद अपना होश्ट चूस कर रही है तब ही इंजी की बोडी की इस वीचल एनरजी ड्रेगन सौल मॉनुमेंट में ट्रांस्वर हो जाती है जिससे वहाँ बहुती जादा एनरजी रिलीज होती है और इन सब की वज़े से इंजी के ड्रेगन सौल का होश्ट बनने के 90% चांस हो जाते हैं ये देखकर सब लोग चौंग जाते हैं एक स्टूडेंट कहता है कि मुझे विशाश नहीं हो रहा कि इंजी को 90% मिले हैं कि किसी ड्रेगन सौल होश्ट को 90% मिले हो इससे बता चलता है कि इंजी ड्रेगन सौल होश्ट बनने के लिए एकदम परफेक्ट है और ड्रेगन सौल ने खुद उसे अपना होश्ट चुना है ये सब सुनकर जियों को बहुत बुरा लगता है और उससे इन सब पर वरोसा नहीं होता इससे चेन भी काफी रानों जाता है इंजी बहुत ही जादा खुश होता है क्योंकि अब वो ड्रेगन सौल का उस्ट बनने वाला था मास्टर यांग सोसते हैं कि ड्रेगन सौल होश्ट की इस्ट्री में सिफवे की स्टूडेंट को 60% मिले थे मगर इस बार सब चल के रहा है तबी उनकी नजर ड्रेगन सौल मोन्यूमेंट पर पढ़ती है और 90% चांस देकर वो एरान हो जाते हैं वो कहते हैं कि मैंने आज से पहले कभी भी ड्रेगन सौल लोश्ट बनने के 90% चांस नहीं देके ये सच में एक मिरेकल है वो इंजी को अपने पास ब पदद करूंगा ये सुनकर इन जी खुश हो जाता है और ड्रेगन सौल के के सामने बेट कर कर्टेशन करने लगता है एलडर टौंग भी दोनों एलडर के साथ ड्रेगन सौल के के सामने आ जाते हैं वो उन दोनों एलडर के सांद मिलकर के डोर में एनरजी टांसर करते हैं जिससे डोर के उपर एक formation एक्टेट हो जाती है और उस formation में एक gate open हो जाता है उसे देखकर सब चोंक जाते हैं तब ही dragon के उसे बहारा जाता है और आसपास गूमने लगता है वो जोर से दारता है जिससे वहाँ काफी energy release होती है और उस energy की वज़े से कुछ students दूर जाकर गिरते हैं dragon energy पर attack करता है जिससे वह dragon soul के consciousness space में पहुंच जाता है dragon energy से कहता है कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों use किया है क्योंकि तुम्हारी body के अंदर devil art है और उसी से attract होकर मैंने तुम्हें choose किया energy कहता है कि तुम्हें सब क्या बाते कर रहे हो और यह demon art क्या होत जेता और उसकी body के अंदर जाने लगता है जिसकी वाज़े से energy को बहुत तकलिफ होती है और जोर जोर से चिलाने लगता है उसे देखकर master young चौंक जाते है चेन बूसता है कि आखिर का dragon soul ने इससे क्यों choose किया जौन कहती है कि मुझे भी समन नहीं आ रहा कि dragon soul ने इसे अप जी के साथ क्या हो रहा है तबी इंजी को ओशा जाता है उसके head पर एक mark बन जाता है उसकी eye yellow कर glow करने लगती है और उसकी body पर evil aura glow करने लगता है इंजी अपनी body से energy release करता है जिसकी वाज़े से students को तकलिफ होने लगती है और कुछ students दूर जाकर गिरते हैं मगर कुछ वक्त सबनोर्मल हो जाता है जियों कहता है कि इसकी power बहुत ज़्यादा है अगर इसका ओरा इतना powerful है तो इसकी power कितनी ज़्यादा होगी ड्रेगन सोल ओश्ट सच में खास होते हैं माश्ट यांग कहते है कि ड्रेगन सोल ओश्ट सेलेक्शन अब पूरा हो चुका है और इंजी ड टेक्स रोची